Hello everyone, welcome to my channel Aao Dekhe -Jane। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है गुरु पूर्णिमा पर निबंध। गुरु हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, तो आइए इस पर निबंध लिखते हैं। गुरु पूर्णिमा पर निबंध। गुरु पूर्णिमा का त्योहार हिंदुओं के साथ साथ बौद्ध धर्म और जैन धर्म के लोग भी मनाते हैं। भगवान से भी बड़ा दर्जा गुरु को दिया गया है। गुरु के बिना जीवन की कल्पना भी अधूरी है। हिंदू धर्म के अनुसार बृहस्पति देव सभी देवताओं और ग्रहों के गुरु हैं। एक तरह से माता पिता हमें संस्कार देते हैं तो दूसरी तरफ गुरु हमें ज्ञान देते हैं। गुरु का ज्ञान और शिक्षा ही जीवन का आधार है। गुरु पूर्णिमा का त्योहार आषाढ़ माह में पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। इस दिन सबसे लंबा हिंदू धर्म ग्रंथ महाभारत के रचयिता गुरु वेद व्यास जी का जन्म हुआ, जिसे गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। एक छात्र जो सीख और ज्ञान प्राप्त कर सकता है वह अक्सर इस बात पर निर्भर करता है कि उसका शिक्षक कितना शिक्षित और धैर्यवान है। इस प्रकार गुरु पूर्णिमा के त्योहार का नाम सूर्य के प्रकाश से पड़ा, जो चंद्रमा को चमकाता है। अर्थात एक छात्र केवल तभी चमक सकता है जब उसे शिक्षक का प्रकाश मिले। गुरु पूर्णिमा का त्योहार हर वर्ष जुलाई माह में मनाया जाता है। यह आषाढ़ के महीने में पूर्णिमा या पूर्णमासी के दिन पड़ता है और इसलिए हर साल गुरु पूर्णिमा की तारीख भी बदल जाती है। गुरु का अर्थ क्या है? जिसमें से गु का अर्थ है अंधेरा और रू का अर्थ है अंधकार, अंधकार को दूर करना। इस प्रकार एक गुरु को ऐसा माना जाता है जो हमारे जीवन से अंधकार को दूर करता है। महाकाव्य महाभारत के लेखक वेद व्यास को सम्मानित करने के लिए इसे व्यास पूर्णिमा के रूप में भी मनाया जाता है और इस दिन पैदा हुए गुरु शिष्य संरक्षक परंपरा का अग्रणी भी, भी माना जाता है। गुरु पूर्णिमा पर दिन की शुरुआत छात्रों द्वारा अपने गुरुओं का सम्मान करने के लिए की जाने वाली गतिविधियों से होती है।
अक्सर लोग अपने गुरुओं के सम्मान और स्मरण के लिए अपने घरों में गुरु की पूजा करते हैं। व्यक्ति के जीवन में सबसे पहला गुरु उसके माता पिता या अभिभावक होते हैं, जो उन्हें सबसे पहले उनका मार्गदर्शन करते हैं और उन्हें जीवन के सच्चे मूल्य सिखाते हैं। शिक्षण संस्थानों में छात्र अपने शिक्षकों को धन्यवाद देने के लिए नाटक, नृत्य और संगीत प्रदर्शन जैसे कई कार्यक्रम आयोजित करते हैं। गुरु पूर्णिमा का त्यौहार मुख्यतः दो प्रमुख समुदायों से जुड़ा हुआ है। पहला है हिंदू धर्म और गुरु पूर्णिमा को भगवान शिव की पूजा के लिए भी मनाया जाता है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव ने अपने सात अनुयायियों सप्तऋषियों का योग ज्ञान दिया और इस तरह एक गुरु बन गए। दूसरा है बौद्ध धर्म। यह त्यौहार बुद्ध को सम्मान देने के लिए मनाया जाता है, जिन्होंने धर्म की नींव रखी। बौद्धों का मानना है कि इस पूर्णिमा के दिन बुद्ध ने बोध गया में बोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त करने के बाद उत्तर प्रदेश के सारनाथ शहर में अपना पहला उपदेश दिया था। तभी से उनकी पूजा के लिए गुरु पूर्णिमा के पर्व को चुना गया है। धन्यवाद।